सास्ट्रकाल जरी तुस्दे करियो पंजाब मेल यूससे टीवी मैं सुकतीप कॉर संदू खबरां दे इस बिलेटन मेंच थ्वड़ा स्वागत पहला पेश ने चोन मिया खबरां काबिनेट मंत्री राना गुर्जी दे पुतर ने कांगरस खिलाफ दाखल की ते कागल्स हुन खबरां वस्थार देनाल कनेड़ा दे इमिग्रेशन मंत्री सीन फ्रेजर ने क्याए कि 2002 दे दुरान पर्मानेंट रेजिटैंसी दियां अर्जियां दानिप्टार आते जी देनाल की ता जांतर आएगा ते महाच दे आखिर तक लागपाग इकलाक संताली हिसार कीसा दा फैंसला कार दिता जाएगा जो की बीते साल दे पहले तेन महिनिया दे मुकाबले तकरीबन दुगणिया अर्जियां दी गिंती होएगी जानकरी देनुसार कनेड़ा दे इमिग्रेशन मंत्राली देवल 2021 दे दुरान पक्की इमिग्रेशन दिया लागपाग 5 लाक अर्जियां दा फैंसला की ता ग्यासी मंत्राली दे वलो निरतारित समय देमसार स्किल्ड वर्कर्ज कैटेगरी दी पी आर अप्लिकेशन दा निप्टारा छेकों महिनिया दे वेच हो जणा चाहिदा है इस समय अर्जियां दा वड़ा अंबार हून कार्ण लागपाग 2 साला ताक दा समा लगना आमगल है उनने दसे है कि सरकार ने इमिग्रेशन सिस्टम देवेच सुधारां देले पचासी मिलियन डॉलर दी राशी रखी गई है इस साल दे अंतता का फाइलां दे निप्टारे दा समा नीमित करंद वेच मदद मिलेगी परदान मंतरी जस्टिन टूडो ने वी इमिग्रेशन मंतरी नूब बीते साल दसम्बर देवेच पत्तर लिख के अर्जियां निप्टारे देवेच तेजिल्यों दी हदायत किती सी मंत्री फ्रेजर ने आख्या एकी स्टडी पर्मिट वर्ट पर्मिट सेलानी वीजा नागरिक्ता अते पियार कार्टी में आदव दोन दियां अचिंगादा फैंसला करन्दा समान नीमित करंदी वी यतन कीते चारेने पार्ती चोन कमिशन ने मिती 10 फरवरी 2022 तो मिती 7 मार्च 2022 तक देश पर देविच एक्जिट पोल ते पबंदी लाई है इस समबंदी जानकारी दिन दिया मुख चोन अपसर पंजाब डाक्टर एस करुना राजुनेत अस्याए कि लोक प्रतिनीद कानून उनिसो कवंजादी तारा 126 एद यनू सार मिती 10 फरवरी 2022 तो मिती 7 मार्च 2022 शाम साड़े 6 वज तक कोई वी एक्जिट पोल नहीं किता ज सकता सो बुलारी ने होर्स पश्ची करन दंदे दसे आए कि शोन कमिशन पार्त देवलो मिती ठाई जनुवरी 2022 नू जारी नोटिफिकेशन देरु सार चोना वाली खेतना देवेज चोना तो अड़ताली कैंटे पहला कोई वी लाक्टोनिक मीडिया किसे वी एक्जिट पोल दे नतीजे जांसर वेखन नू नहीं दिखा सकेगा मजीठिया दी था हुण उना दी पतनी गनीव को और मजीठा विदानसबा हलका तो श्रोम्नियकाली दल दे उमीदवार हुण के जिकर्जोग है कि उनादी पतनी गनीव को और मजीठा वलो बीते दिन विदान सबा हलका मजीठा तो नामजदगी पतर पर अंतो बाद इसाफ हो गया है कि मजीठा होन मजीठा तो चोन नहीं लड़नगे नामजदगी पतर पर अंतो बाद अगनीव मजीठिया ने पतरकारां तो दूरी बना के रखी सी ते ओन अपनी कार्दविट बैठके पतरकारां दे स्वालां दे जवाब दिते बिना ही चले गे सन मजीठिया ने उना दे मजीठा हलका चटनते उना दी पतनी दे ओठों चोन लड़न दा अलान कार दता है मगरों ओना दा अशीरवाद लैंड तो मगरों ओना दी थापी लैंड तो मगरों अज दासे अनाउंसमेंट का रहा है कि मजीठे अलकें जो मेरी तरम पतनी गनीव को और जी ओठों लेक्शन लड़न गे और दास अम्मर्चर इस्ट श्री अम्मर्चर सावदी पूरवी अलकेतों एलक्शन लड़ूगा ते मैं ते सिद्धू साहब बारे एक को गल कह सकता है श्रीद्धू साहब थोटा अंकार नू अटावणा थो नू प्यार करना सिखोना और शिद्धू साहब नू जिनादी मैं समझता है ना सोच ना सचाही है बस अंदीया लड़ाई है जीदे मर्जी नाल बाल लड़न पर नू त्यार रहीं देया उननानू थोड़ा बहुता प्यार करना भी सखामांगे इज्जत देना भी सखामांगे वड़्यादा सतकार करना भी सखामांगे छोटेयानू प्यार करना भी सखामांगे एसलिए एलेक्शन मैं समझता है पहुंच दे बखावांगे जेड़े आवाचे फिर देशी तर्थी ते चलना भी सखावांगे श्रीचमकार साहिव देविच्छ संबोधन दोरान मुखमंत्री चन्जी सेंग चन्नी पावखुंदे होई नजर आये मुखमंत्री चनी ने क्या है कि 50 साल देनालो मेरे तेन मही इन एक पासे चनी ने आख्या है कि यसी कठे हां अथे हमेशा इकठे रहांगे इनना बोल दे होई उननाने स्टेश तो पावखुंदे दिखाई देते ने उनना दी तरम पतनी उनना नूपिट था पड़के उनना दिलासा दिन दे होई नजर आये ने एते दास देना चौने आके श्री चमकौर साहिब हलके दे लई नामजद की पतर पर अंतो पाईला मुकमंत्री चंजी सिंग चन्नी दिशमेश गड पैरुमाजरा विखे मत्था टेकन पौंचे सन विरोधी ते राते शब्दी हमला कर दे होई मुकमंत्री चंजी सिंग चन्नी ने क्याए कि सारिया पाठिया श्री चमकौर साहिब दे लोकानू दबॉन ते तुरिया हो याने अरवेंद केज़िवाल ते तांज कस्दे हो याने क्याए कि जिन्ने मर्जी मेरे ते चूठे परचे दर्ज करवालन पामे रेड़ा करवालन परजाद तक श्री चमकौर साहिब दे हलके दे लोक मेरे नाल ने कोई वाल वीविंगा नहीं कर सकता है जिकर जोग है कि मुख मंत्री चंजी सिंग चंणी श्री चमकौर साहिब तो 2007 तो लगातार जित दर्जाउन दे आरेने 2007 देवेच चन्नी अजाद अमीदवार दे तौरते जिते अते 2012-2013 देवेच मुख मंतरी चन्जी सिंग चन्नी कांगरस दी इट्टी करते जिते ने आमादमी पार्टी पंजाब दे मुख मंतरियों मीदवार पग्वांत मान ने अपने विधान सबा हलका तूरी तो डोर टू दोर चोन पर चार कीता है मान ने चोन कमिशन दे दिशन निर्देशन दी पालना कर देया कार कार जा की लोका देनाल मुलाकात कीती है उनना दा हाल चाल पुछे आते समस्यामा सुनियाने तूरी दे लोकां वेच माननू मिलन आते देखन देले गजब दा उच्छासी लोकां ने था मान दा स्वागत कीता है सम्रथक पग्वंत मान आते आमाद्मी पार्टी जिंदापाद दे नारे लगारे सन इस मौपके ते मानने क्या है कि आमाद्मी पार्टी आम लोकां दी पार्टी है साधे ने ता आम करांदे वेचो निकलेने इसे देले ओ आम लोकां दे दुख दर्दनू चंगी तरह समझ देने असी पंजाब नू अग्गेले जान अती लोकांदियां समस्यावानू हाल करन दले दिन रात एक करके मिनित कार रहे हैं अती योजनवा बना रहे हैं साधी कोल पंजाब दली पूरा रोड माप त्यार है असी पंजाब दी खेती अते जवानी दोहानू पजावांगे रुजगार अते उचेरी सिख्या दे काट दे कारन विदेश जान देली मजबूर हो रहे हैं नौजवाना नू पंजाब देशी सिख्या आते रुजगार दे ठुप में मौक के प्रदान करके पंजाब दे पैसे आते हुनर दोहान दे निकास नू रोकांगे हर कुमें जाता है एक चीज में में बहुत बदिया लगी है जी मेरे दिलों के पिसली डिती है कि कऊंच माना जो ने मर्जी जनमले हो पार जाने का ता है हरे एक रही चाहिए पारी जिंस्ति चे माना पर है नांग दोश्च कर दोश्च पाहिए निदे रह पर है उन्हें क्यों बाता है शुद्वा चलता कि यह ना इस नहां पता है कि आप थंगीरोती पर पुझा लाँ अक्षा जो अख्रूम हो कुझे नशेने मारते हैं, बेर्जगरी ने मारते हैं, खेती जो कर तब है चलो, कर जर चल गया खुद कुशियां, कराने कार बर्बाद करके रखते हैं, शब्दीस साल, पच्छी साल, पच्छी साल कांगे से लिए कितने सांटे उननी, बादो के पर बादे बन गए दो, बाकितों रास्तों तो भी राजगी लेगे रहे हैं, जो अधप यहाँ बने हैं, अल्यानी तो लागो, शाधे चतारी साल नाचट, खुद की फ़दारी हैं, विदान सबहलका सुल्तानफुर लोदीतो अजादु में इद्वार वजो राणा इंद्र ताप सेंग ने चोन अधिकारी कम SDM रंदीप सेंग पास आपने नामसद्गी पत्तर दाखर परवाई ने, उपरांत पत्तर करा दे नाल गल बाद करते हुए, उननाने क्या है कि समुचे हलके दे लोक एस वार राना परिवारते नाल चटान वांग खडे ने, अतिया काली अते आमादमी पाटी नू मू नहीं लगाँगे, उननाने क्या है कि पावन तरती हलका सुल्तान पूर लोधी दे लोकानू साफ सुथराते न्यापूरन परशासन देखे, उनना दियांस मस्यामादा निप्तारा कीता जाएगा, हलके दे विच्चो लोटते कुट दार हलके दा सरपक्खी विकास करवाया शाएगा, उननाने क्या है कि इस वार हलका सुल्तान पूर लोधी तो वड़ी लीड देनाल जित प्रापत करांगे काबिनेट मंतरी राणा गुजी सेंग ने आपनी पार्टी दे आगवाँ नवतेज चीमा सुपाल सिंग खैरा बलविंदर सिंग तालिवाल अते अवतार हैंडरे जूनियर अनूलल कार दे होई क्याए कि और चारे सुल्तान पूर लोधी तो इस ते पुत्तर राणा इंद अधर परताप सिंग नूहरा आदे ने था ओपन जाब कांग्रस दे पर दान नव जोट सेंग सितू नवते संग चीमा ते सुल्तान पूर लोधी दे लोकां को लो हाथ चोड़के मौफी मंगन गे शेर दे विच अपाँ पांसो पुजावा साल मना के हटे हैं ते सीवरे जाला पाणी मिक्स्ट पीन नू मिल्दा लोकां करो कर करा पाणी होगा सेर्थ तक खराब होनी होनी है मैंनो आता लेंड देजा सवाल पूरे कर लेंड देजा स्पीड की चीज आनने हूँ एदे तो बाद आजिए जीमीदारानों तकड़े करना एक्रीकल्चर दे ग्रीव जनतानों पांच पांच मरले दे प्लाट सरकार दी स्कीम है कि यहां पिनाच प्लाट ही नहीं देते गए तसील ठेके तेसी हैं पहले देन तसील सोधार के रख दोंगा पोल्स नजायज पर्चियां कराउन तो लावाय मेले नू कोई काम नहीं सेगा जिद्धन दारान आया हो ठंड़े हो गया तेक चीज है सुल्तान पुर्दे वेच छे मिर्णाली कोई नजायज पर्चा नहीं होगा ताकि लोग का नुए कलेरेटी आजवे कि पुलिटिकल अपने आपने आपने आपनों सधार लेंगे ते पिंडान दे वेच एक दुझे ना चंकी तरा वरता हो ठंड़े ने रेत माफिया बारे पतरकारा देनाल गल बात कर दियां क्या है कि मुखमंत्री चंजे सिंग्चनी सब तो बड़ा रेत माफिया है गैर करूनी डेत माइनिंग नू प्रमोट करन दियां चंणी दियां आडियो वीजुल हन जित्थे ओ एस एस पीस दिनाल गल कर रहे है उस दियां टेपा मीने जना दे वेच चो कहरे है कि अपसरा नू रोकना नहीं मुखमंत्री यह हो जई गाल कहे इस तो माड़ी गाल होर पनती है एक स्वाल दे ज्वाल दे वेचा कालीदलदे पड़दण ने पद sizinतों मुखमंत्री रहे होरा दे 5 मार्ज दो बाद उस रहे हैं तो चेयां आपसंगिओ जानके चन्नी अंदर जाओगा सब तो वड़ा रेत माफिया सरी में सनी है ओडियो विजल्स है और टेपा है जिते ओग इल्लीगल माइनिंग नूँ प्रमोट कर रहे हैं तेपा है जिते ओए सस्पना गल कर रहे हैं खुली चुटी आफसरा नू कह रहे हैं कोई रोकना नहीं पांग पांगर सब्सक्राइब कर दान सुनील कोमार जाखर ने मुख मंत्री ओदेन नू लेके वड़ा खुलासा किता है जाखर ने किया है कि कैप्टन अमरंदर सेंगनू मुख मंत्री ओदे तो हटा उन्तों बाद का अंगर सहाइक मान ने वोटिंग करवाई सी इस वोटिंग द नासी विधायका दे विचो बताली होना दे हाख दे विच आई संजाद की चंजी सिंग चनी दा सिरफ दो विधायका ने सुम्रतन कीता सी इस दे बाद जो दो मुख मंत्री बन गए एगल सु नील जाखण ने चोन पर चार दो रान अखी है चार जाखण ने वी क्या आई कि उना तो बाद सुख जिंदर सिंग्रंदा आवा दे हाख दे विच 16 विधायका ने अते कैप्टन मरंदर सिंग दी पतनी पर नीट कौर दे हाख दे विच 12 विधायका ने हामी परी इस उलावा नव जोत सिद्धू दे हाख दे विच्छ सिर्फ छेव धायका ने बोट पाई सी, पंजाब दे विच्छ कांग्रिस दा मुख मंत्री चेरा अलान करन तो पहिला जाकर दे एस ब्यान दे हाल जल पैदा कर देती है सो एथे एवी दसन जोग है कि जाकर तो पहिला उप मुख मंत्री सुक्रशंदर सिंग्रन दा वान एवी मुख मंत्री ओदे देली पूरी तरा उना दे ना दे सैम्ती बनन दी गाला की सी दुरॉण जाकर ने ए भी किया है कि मुःकमンドरी नाम बन तो बाद हायकमाण ने उननो ढिप्टी मुःकमंदरी ओते दा earnestफर भी दिता सी इस जोराने जाकर ने हाई कमांदा तान बाद भी कीता ते उनना ने कहाई कि उनना दा ए नाम उद्वाया जोदो ओ विधायत भी नहीं सन सब्सक्राइब बना पंजाब के अंग्रेश्ट परदान नव्जो संग से दूने श्रोम्निया काली दल ते तिखा निश्रान नविंद्य होई कि आये कि आये कि अपकाली दलने पंजाब दे लोकना दे पले कुछ ने चड़े आये उनना ने साब का मुख मंत्री कैपिनिया न काप्टन अमरंदर सेंग दे भी तिखा हमला कर दे आये कि काप्टन शुरू तो ही पार्च पादे इशार्याते कम कर रहे है सिद्धू ने किया है कि कांग्रेस दी सरकार और ते पंजाब दा विकास हार पको कीता जाएगा उननने भी किया है कि एहमद गर्ड देवेच इसनों बढाया जाएगा नवजोत से दूने किया है कि अमर्गर्ड दा शुकाल जाते अमर्गर्ड दा बाइपास बना के दिता जाएगा नवजोत से दू दी स्थाने कौवाशियान नुन दिती इंसन है ते वह इसनों पूरा जरूर करनगे। उन्हाने इस मौप के ते हम आद्मी पार्टी दे कौमी कन्विनर अर्विन केजिवाल बारे बोल दे होई क्या है कि केजिवाल एक नमबर दा चुठा इंसान है। अज़ी डेट रहूल कांदी जी उसे पंजाब मॉडर नों अगेवद आके गए है डिजिटल पंजाब नों अगेवद आके गए है सरपंचा दियां ताकता नों अगेवद आगे 177 ताकता जड़ा रजीव जी ते सपना सीगा एक मिंट साप एक मिंट नों में बूल हरो प्रवलम इंकम है अज मैंस टेटे खड़के किया है कोई इटीटीटी टीचर है जड़ा पैंचन लेंड़ा पेय कमिशन ठोक के कहना मैं है पहले मीनेतों देशाग देया लेकिन इंकम कि थे इंकम में कैप्टन ते बादलां दी अटी सटी दे पेटे ना दे टैंक कां चाह इस लाक करोड रपीए जड़ा ने कमाया ना इस सारा हराम दा है इस राम ते इमान दी लड़ाई है मित्तरा और इस राम दा पैसा अनू फलना नी बादल देखके जाओ देखके जाओ इन्हादिया जदों खिलरी ना सारी यां कमानी ना पाईया गड़ी जोते बादल पाई मेरा था बड़ा पाई मैंनु कैसे पाद माचला पुड़ा कहना है नू था नहीं एक एनार कोल ना कमानी है जो कहना डबल इंजन इता इंजन काता सीज होया है कांगरस तो लगता वजी है नू यूकरें ते रूस दे रिष्टियां देच विवाद विचाले अमरीका द जो बाईडन नहीं किया है कि यूकरें ते रूस दे मसला दा कुटनीती का हल कड़न दा यतन कीता जा रहा है पर जेकर रूस ने जल्दपाजी देविच यूकरें ते हमला करन दा यतन कीता था अमरीका उस्तामू तोड़ जबाप देगा जो बाईडन ने ओवल आफिस दे देविच किया है कि आज संजुक्त राश्टर देविच उनाने यूकरें दी प्रभुसता अते उस्ती खेतरी अखंटा दे नाल नाल नेयम अधारित कोमांत्री प्रबंदान दे मूल सिधा दाजरी करती था है नाल ही यूकरें ते रूस वल्लों संभावित खत्रेदा पर रूस यूकरें दे नेडे तेडे अपनी फाज जमा करता जा रहा है अते ओ हमले दे बहान ने पाल रहा है उना दे विच्छ चतावनी पर एलेज़ दे विच के आए कि जेकर रूस अपनी हरकता तो बाज नहीं आया था अमरीका उस दे वरुद सक्त रुख अपनाएग जिस तरह किसान अंदोलन दे शुड़ू दे विच्छ दुनिया वदी पार्त सरकार दे काले कनुना दे खिलाब सब तो पाइली रैली फ्रिजनो दे विखे होई है इस तो बाद बहुत रैलीयां दे फांड रेजर होये ने आते अंदोलन कार रहे किसाना दे मधद कीती जिस दे विच्च पार्ती पाइचारे तो इलावा अमरीका दे वाकवाकफी पागतो सरकारी अधिकारी शामिल होई ने अते समुच्चे सिख पाइचारे नू हर समय सहयोग देन दी वचन बत्ता प्रक्टाई कही है जिनन दे विच्च फ्रिजनो सिटी कॉंसल दे मेर जैरी डायर अते सारे कॉंसल मांबर शामिलने इसे तरा इलाके दे कॉंगरस्मान डेविंड वल्डियू अते होर पट्यादी कारी शामिल होई ने इस समय खास दोरते पार्त तो डाक्टर वरिंदरपाल सिंग इंगलान तो स्कुलना आते होर थामाते आरहियां मुश्क्ला बारे वी गल होई है एसस मुचे प्रोग्राम दा टीचा पार्त दे किसानी पाइचारे नू उच्चा चुकना एथो दे सेख पाइचारे वलो सिख्या दे केतर दो विच पंजाब ती बजद करन वर गे विशे वी शामिल इस प्रोग्राम दे दो रन फ्रिजनों सिटी कॉंसल दे वलो इतिहास सर्च दे होई ती जनवरी दाद देन फटे दिवस दे तौर दे दर्ज कीता क्या है Starting from this very point that when the Indian farmers were on the roads at the borders of the Delhi, so Dr. Ekdar has already told you about these laws, why these were protested and why Indian government was asked to repeal these laws. So I will not repeat the thing. So it was a great point that when in the history we have revived our legacy of United Nations, I mean that the nation India has united. So they have told the government that once we stand together, it's not a time to repeat the same thing again and again. Although the three laws, they have been repealed by the Indian government, but the problems of the farmers, they are still there. Today, the farmers have been Not even happened again in India as a result of the resilience to the point of death, where farmers marched and protested. regardless of the weather, regardless of the resistance, they stood fast. And that is something I am very, very proud to have been a part of from a distant land. वरिंदर पाल हो रहाने इते पहुंचके उनना वोलों जड़ी आत्म प्रगाश्च उना इस संस्था बनाई होई है कि में कसाना दी हल्प कर देया उदे सबंदे विच उनने पाशन देता आज दे समागमा जो मैंते से संदेट वलों रुख्या लिया सिया जो भी पार्मर बनादे जिनना ने कसानी से घर्शमों के कसाना दे हाग देवेच आवाज बलंद करी ते उनने दाज खासता और देशी तान वाद कीता थे उनननों सर्मान्त कीता गया सो उस तो परांता आज कम्यूनिटी देवेच उननों मुश्कला आ रही हैं जिएस तरह के बच्चे उ पर देवेच उननों बुली दाइडा बुली हंदेने ऊदा विशासी ते बिज़र्गान वो पार्का में जांदेने ऊनना दे हमले हंदेने कोश नशेयां दे करके अपनी कम्यूनिटी जो मुश्कला निका कम्यूनिटी सेंटर दि लो उसी से तिनने चीज्चां सी सिटी इ कार्लीमेंट हे लादे आले दुआले जान कुछ के आवाजाईनों बादत कीता है कुझ परदर्शनकारियाने नैशनल वार मेमोरियल देवेच यूरेन पास कीता अते वहन खड़े कीते ने एक व्यक्ती टूम आफ दा अन्नोन सोल्जर ते खड़े होके नचे आए ग्लोब कई लोग नरास होगे ने कनेड़ा दे पीम जस्टिन टूडो ने क्या आए की ओट आवा दे वेच परदर्शन करनवाली लोग काट गिन दी दे हान अते परदर्शन तो रान टूडो अते उन्हों दे परिवार एक अनजान स्थांते चले गए उन्हादे दो बच्चे क्रो दो विद्यार्थिया नो स्कूल दे बार गोली मार देती गई है जिस दे वेच एक दी पहुत हो गई है पुलिस ने दसे आए कि एक विद्यार्थी दी हालत गंबीर हो गई है तो जकमी विद्यार्थी नो एक स्थाने खस पाल दे वेच परती करवाया गया इस मामले दे व पुले से मुखी ने किया है कि ए रिच फिल्ड शेहर दे ले एक दुखत देना है। पुले से मुखी ने किया है।